बॉलिवुड गलियारों से एक बड़ी गुड न्यूस सुनने को मिल रही है। साथ ही दोनों माता-पिता बनने को लेकर काफी जादा एकसाइटेड हैं और पेरेंट्स बनने की पूरी तयारी कर रहे हैं। कि तब से उन्होंने कभी एक दूसरे को अलोन नहीं छोड़ा। एक साल तक डेट करने के बाद दोनोंने साल 2016 में शादी कर ली थी। वैसे बिपाशा बासू और करन सिंग्रोवर अपनी रॉमांटिक और हैपी फोटो सोचल मीडिया पर शियर करते ही रहते हैं। इनफाक दोनों अपने हर पोस्ट पर हैश्टाग मंकी लव भी लिखते हैं। फैन्स इन दोनों को एक आइडल कपल मानते हैं। वैल इस साल वैलंटाइन्स डे पर बिपाशा ने करन के लिए एक प्यार भरे पोस्ट में रॉमांटिक फोटो शियर करते हुए कैप्शिन में अपनी लव लाइफ के बारे में बात की थी। वहीं दोनों के वर्क फ्रेंट की बात करें तो साल 2015 में आई अलोन के बाद से बिपाशा बड़े परदे पर नजर नहीं आई लेकिन वो अपनी डेली लाइफ रूटीन इंस्टा स्टोरी इस पर और इंस्टागरम पोस्ट पर शियर करती रहती हैं। 2020 में विपाशा वेब सेरीज डेंजरस में करन के साथ नजर आएं थी। वहीं दूसरी और करन टीवी शोस, OTT प्लाटफॉर्म और फिल्मों में लगातार नजर आते रहते हैं। उन्हें आखरी बार स्टीरियल कुबूल है 2.0 में देखा गया था। बाकि करन अपनी फिटनेस और विपाशा के साथ लवी डवी फोटोस को लेकर सुर्ख्यों में बने रहते हैं। अब बस विपाशा और करन के फैन्स को इस खबर की ऑफिशिल अनौस्मेंट का इंतिजार है। वही इन दिनों बॉलिवुट में आलिया भट की प्रिग्नेंसी की खबरे भी जुरोशोरों से हैं। आलिया और इनवीर कपूर अपने पहले बच्चे का वेलकम करने के लिए काफी एकसाइटेट है। बागी आपकी इस वीडियो पर क्या राए है हमें कॉमेंट बॉक्स में जुरूर बताइएगा शुक्रिया।